आज मैं लेकर आई हूँ ऐसी रेसिपी जिसमें हम पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। क्या आपने कभी सुना है कि बिना पानी के कोई खाना बना सकता है? हम खाना बनाएँ और पानी का यूज़ ना करें, ऐसा कभी हो सकता है? लेकिन आज मैं जो बनाने वाली हूँ ना, उसमें पानी का यूज़ मैं बिल्कुल भी नहीं करूँगी। बिना पानी के इस्तेमाल किए बिना ही मैं ये समोसा मटरी आपको बना कर दिखाऊँगी। आज हम बनाने वाले हैं मिनी समोसा मटरी, जो बिना पानी के बना कर दिखाऊँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मिनी समोसा मटरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक मिक्सी जार और मीडियम साइज़ का एक आलू, जिसे मैंने छील कर बढ़िया से टुकड़ों में कट कर लिया और इसे धोकर साफ़ कर लिया। अब यहाँ पर हम एक मिक्सी जार में इसे डाल लेंगे सारे आलूओं को। फिर यहाँ पर लूँगी मैं एक मीडियम साइज़ का प्याज, इसे भी मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है और इसे भी मिक्सी में, मिक्सी जार में डाल लेंगे। थोड़ी सी यहाँ पर मैंने ली है हरी मिर्च। हरी मिर्च को भी मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था, इसे भी इसी में डाल दूँगी। आप चाहें तो इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ लहसुन ज़्यादा पसंद नहीं किया जाता तो मैंने लहसुन नहीं डाला है। अब इसका बढ़िया से मैंने एक महीन पेस्ट बना लिया है, बिल्कुल पतला सा, आप देख सकते हैं। अब इसको हम दूसरे बर्तन में छान लेंगे। क्या इसमें अगर थोड़ी बहुत जो टुकड़े वगैरह रह गए होंगे तो वो इसमें निकल जाएँगे। तो छानने के लिए यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है। अब इसमें लेंगे एक बड़ी सी छलनी, हम इस तरह की कोई भी छलनी ले लीजिए। अब इसमें ये पेस्ट हमने बनाया है उसको हम यहाँ पर डाल लेंगे और इसे बढ़िया से छानेंगे। जो भी इसमें छोटे-छोटे टुकड़े वगैरह कुछ भी रह गए होंगे वो सारे इसमें निकल जाएँगे। तो एक चम्मच की हेल्प से बढ़िया से चलाते हुए छानना है हमको। इसमें हमने पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है, पीसने में भी एक बूंद पानी का इस्तेमाल हमने नहीं किया है। ये प्याज और आलू बगैर पानी के पीसे ही हमने यहाँ पर। तो देखिए मैंने इसे छान लिया है, जो छोटे-छोटे टुकड़े थे इसमें रह गए हैं। अब इसे साइड में रख देते हैं। अब इसमें कुछ सामग्री डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने स्वाद अनुसार नमक डाल लिया है और थोड़ी सी यहाँ पर हम डालेंगे कलौंजी और थोड़ी सी डालेंगे अजवाइन। अजवाइन हमें हाथों से बढ़िया से क्रश करके डालनी है। क्रश करने से क्या होगा, इसका जो टेस्ट है ना ये बहुत ही अच्छे से आता है। तो आप अजवाइन डालें तो बढ़िया हाथों से क्रश करके ही डालें। अब यहाँ पर थोड़े से लूँगी मैं सफ़ेद तिल। आपके पास ब्राउन हो तो आप वो भी ले सकते हैं और अगर ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इन सबको डालकर बढ़िया मिक्स करेंगे। अब थोड़ा सा लिया है यहाँ में मैंने घी, मोइन के लिए। घी हमें मीडियम पिघला हुआ लेना है, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं लेना है और ज़्यादा पतला भी नहीं लेना है। तो मैंने मीडियम ही पिघला हुआ घी लिया है। अब इसे चम्मच से बढ़िया से मिक्स कर लेंगे हम, सारी चीज़ें इसमें मिल जाएं।
अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम यहाँ पर मैदा डालेंगे। मैदे का मेज़रमेंट मैं आपको नहीं बता सकती क्योंकि अब इसमें कितना लगेगा ये तो हमें बाद में ही पता चलेगा जब हम इसका डो लगाएँगे। तो मैंने एक छोटी कटोरी भरकर मैदा इसमें डाल लिया है। अब मैं इसको हाथों से बढ़िया से मिलाते हुए इसका एक रोटी जैसा डो तैयार करना है। अगर हमें और मैदे की ज़रूरत होगी तो हम इसमें और मैदा डाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी मैदा और लिया है। अब इसे भी इसी में बढ़िया से मिक्स करते हुए आटा लगाएँगे। थोड़ा थोड़ा करके मैदा लेना है, जितना मैदा लगेगा उतना इसमें मिला लेंगे। अब थोड़े मैदे की और ज़रूरत लग रही है तो मैं थोड़ा सा मैदा और डाल लूँगी और बढ़िया से इसका एक डो तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने तीन कटोरी मैदा ले लिया है और ये तीन कटोरी मैदे में ही इसका बढ़िया सा डो तैयार हो गया है। अब इसे बढ़िया ढक कर रख देंगे दस मिनट रेस्ट के लिए, इससे ये बढ़िया सेट हो जाएगा। तो दस मिनट बाद हम फिर देखेंगे इसको। तो यहाँ पर दस मिनट हो गए हैं और हमारा डो बहुत अच्छे से तैयार हो गया है। अब इसे हाथों से बढ़िया से चिकना सा कर लेंगे मसल मसल के। बहुत ही मुलायम और सॉफ्ट लग रहा है हमारा डो। बढ़िया से मसल लेंगे, इससे हमारी जो मिनी समोसा मटरी बनेगी वो बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। अब इसकी छोटी छोटी हमें लोइयाँ तोड़ना है। हमें रोटी से भी छोटी लोइयाँ तोड़ना है, छोटी छोटी पूड़ियाँ बनाते हैं ना, बस वैसे ही लोइयाँ तोड़ना है हमें। ज़्यादा बड़ी लोइयाँ नहीं लेना है क्योंकि हम मिनी समोसा मटरी बना रहे हैं तो हमें छोटी छोटी ही बनाना है, बड़ी बिल्कुल नहीं लेना है। तो बस इसी तरीके से मैं सारी लोइयाँ तोड़कर तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने सारी लोइयाँ तोड़ ली हैं। अब इन्हें साइड में रख देते हैं और यहाँ पर ले लेंगे एक चकला और बेलन। और वे छोटी छोटी जो हमने गोलियाँ तोड़कर रखी हैं उन्हें बढ़िया से लोई बना लेंगे। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा घी और थोड़ा सा मैदा रख लिया है, जो हमें जो मिनी समोसा मटरी है उसमें बनाने में काम आएगा। तो अब इसे बढ़िया से छोटी पूड़ी की तरह हम बेल लेंगे। बहुत अच्छे से बेल जाएगी, इसमें हमें मैदा या घी ऑयल लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वैसे ही बहुत अच्छे से बेल कर तैयार हो जाती है, कोई दिक्कत वगैरह हमें नहीं आती। तो देखिए मैंने बेल लिया है। अब इसमें थोड़ा सा उंगली की हेल्प से थोड़ा थोड़ा करके इसमें घी लगा लेंगे पूरी पूड़ी पे हमारी पे, और इस पे मैदा डाल के फैला लेंगे। इससे क्या होगा, इसकी जो परतें हैं वो बहुत ही खुली खुली बनेंगी, आपस में ये बिल्कुल भी चिपकेंगी नहीं। अब इसे पलट कर दबाते हुए धीरे धीरे से पलट देंगे और दूसरी साइड से भी पलट देंगे। अब इसे बेलन की हेल्प से थोड़ा थोड़ा बेल लेंगे हम, थोड़ी सी ये बड़ी हो जाए और अच्छे से चिपक जाए ये। तो देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा इसे बेल लिया है, ये बिल्कुल तैयार हो गई। बस ऐसा ही मिनी समोसा मटरी बनाना है हमें, बिल्कुल समोसे ऐसी आकार की लग रही है। अब मैं एक और भी आपको बेल कर दिखाती हूँ। इसमें भी हम थोड़ा सा घी लगा लेंगे बिल्कुल चारों तरफ और थोड़ा सा मैदा इस पर भी फैला लेंगे।
ये बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होती हैं, दिखने में तो बहुत सुंदर लगती हैं, खाने में भी ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं, क्योंकि हमने इसमें आलू और प्याज से बनाया है, पानी वगैरह का यूज़ हमने इसमें नहीं किया है, तो उनका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। आप एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाने का मन करेगा, इतनी स्वादिष्ट लगती है ये समोसा मटरी। तो देखिए मैंने सारी मिनी समोसा मटरी बेल कर तैयार कर ली है। अब मैं आपको इनको फ्राई करके दिखाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने पहले ही ऑयल रख लिया था गैस पर गर्म होने के लिए। ऑयल हमारा गर्म हो गया है, क्योंकि ज़्यादा ऑयल हमें गर्म नहीं करना है, बिल्कुल मीडियम से भी कम गर्म करना है। आप देख सकते हैं इसमें थोड़े थोड़े से बबल्स आ रहे हैं, बस ऐसा ही हमें ऑयल गर्म चाहिए। और ये पकने के बाद अपने आप ऊपर आ जाती है, तो आप देख सकते हैं ये ऊपर आ गई है। अब एक एक करके इसको हम पलट देंगे। बहुत ही अच्छे से फूली सी हुई है ये, और इसकी जो परतें हैं बिल्कुल खिली खिली हो गई हैं, एक एक परत हमें इसकी नज़र आ रही है। आप देख सकते हैं video में कितनी अच्छे से इसकी परतें खुली हुई हैं, बहुत ही सुंदर लग रही हैं। सारी मटरियों को पलट देंगे और इन्हें पाँच दस मिनट के लिए पकने देते हैं, क्योंकि लो फ्लेम पे पका रहे हैं तो थोड़ा टाइम तो लगेगा, और लो फ्लेम पे पकाएंगे तभी ये क्रिस्पी होंगी, नहीं तो अगर हम तेज़ फ्लेम पे पका देंगे तो ये नरम रह जाती हैं और ये क्रिस्पी नहीं हो पाती। तो आप हमेशा कभी भी मटरी बनाएं, समोसा मिनी मटरी या कोई भी मटरी बनाएं, तो उसे हमेशा लो फ्लेम पे ही फ्राई होने दें, तभी ये बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता बनकर तैयार होती हैं। तो देखिए हमारी मटरी बिल्कुल फ्राई हो चुकी है। मैं आपको इन्हें निकाल कर दिखा रही हूँ, कितनी अच्छी लग रही है, बहुत ही सुंदर सी। तो मैंने सारी मटरियाँ यहाँ पर निकाल ली हैं। आप देख सकते हैं कितनी सुंदर लग रही हैं ये मटरियाँ, और इनमें हमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगा, बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो गई हैं ये मिनी समोसा मटरी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो, ये video अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें, शेयर करें और एक बार ये रेसिपी ज़रूर बना के देखें। इस होली इस मटरी को बनाएं, बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आएगी, क्योंकि हमने इसे आलू और प्याज से बनाकर तैयार किया है तो इसका टेस्ट ही अलग होगा। हम हमेशा जो मटरी बनाते हैं उनका टेस्ट अलग होगा और इसका टेस्ट अलग होगा, क्योंकि जो दूसरी मटरी हम बनाते हैं उसमें तो हम पानी का यूज़ करते हैं। आज मैं आपके साथ शक्कर पारे की रेसिपी शेयर करूंगी, जो मैंने गेहूं के आटे से बनाकर तैयार किए हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही खस्ता बनते हैं। हमने ये आटे से बनाए, फिर भी ये मैदे से भी अच्छे लगते हैं। तो चलिए इन्हें बनाना स्टार्ट करते हैं। शक्कर पारे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी भर के गेहूं का आटा। मेजरमेंट के लिए आप कोई भी बर्तन ले लीजिए। मैंने यहाँ पर एक कटोरी ली है। अब दूसरी तरफ चलते हैं। एक मिक्सी जार लेंगे और उसी कटोरी से उसमें आधी कटोरी हमें सूजी लेना है और आधी कटोरी चीनी लेना है। इनको बढ़िया से पीस लेंगे, बिल्कुल बारीक पीसना है हमें। तो देखिए मैंने इसे पीस लिया है। अब इसे आटे में डाल देंगे हम। सूजी डालने से क्या होगा, ये बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होंगे।
इसमें थोड़ा सा नमक डाल लेंगे और मोइन के लिए डालेंगे घी और इन सबको अच्छे से हाथों से मिक्स करेंगे। बढ़िया से मिक्स करना है, तीनों बिल्कुल एक सार हो जाएं ऐसे मिक्स करना है हमें। और इसकी मुट्ठी बनाकर देखेंगे कि हमारा मोइन सही है या नहीं। तो अब मुट्ठी हमारी टूट रही है तो थोड़ा सा घी और डाल लेते हैं और इसे भी डाल के बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। मोइन का तरीका परफेक्ट ये होता है कि आप मुट्ठी बना के देखिए, अगर मुट्ठी बन रही है आपकी तो आपका मोइन परफेक्ट है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बढ़िया से इसका आटा लगा लेंगे। आटा हमें ना ही सख्त लगाना है पूड़ी जैसा और ना ही रोटी जैसा मुलायम लगाना है। देखिए मैंने आटा लगा लिया है ये। अब इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे, ढककर इसे रख देते हैं। तो देखिए 10 मिनट हो चुके थे, अब हमारा आटा सेट हो गया है। तो हम इसे बढ़िया से मसल के थोड़ा सा और चिकना कर लेंगे बढ़िया से और इसकी अच्छी सी एक लोई बना लेंगे। हम शक्कर पारे बनाएं तो बड़ी सी लोई बनाएंगे और इसे बड़ी सी लोई बना को इसे बढ़िया से बेल लेंगे। चकली बेलन लूँगी मैं यहाँ पे और इसे एक मोटी सी रोटी बेलना है हमें। तो देखिए ये ना ही चिपक रहा है, बहुत ही आसानी से बेल रहा है, इसमें कोई हमें परेशानी नहीं आ रही है। ये रोटी सी मैंने बेल ली है, बस इतना ही मोटा रखना है हमको। अब एक नाइफ की हेल्प से इसे कट कर लेंगे। शेप आप चाहें जैसा रख सकते हैं। मैं यहाँ पर चौकर शेप में बना रही हूँ, आप चाहें तो ट्रायंगल शेप में या जो भी आपको पसंद हो उस शेप में बना सकते हैं। तो नाइफ की हेल्प से मैं यहाँ पर सारे शक्कर पारे कट कर के तैयार कर लूँगी। ये बहुत ही आसानी से कट हो जाते हैं, इसमें कोई परेशानी दिक्कत दिक्कत हमें नहीं होती है। तो देखिए मैंने सारे यहाँ कट कर लिए हैं। अब मैं इनको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये बिल्कुल भी ना चिपके हैं, बहुत ही अच्छे से निकल रहे हैं। अब मैं इनको आपको फ्राई करके भी दिखाती हूँ। गैस पे मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई रख ली थी ऑयल गर्म होने के लिए। ऑयल हमें ज़्यादा गर्म नहीं रखना है, मीडियम गर्म रखना है। थोड़ा सा आटा डालकर इसे चेक करेंगे तो देखिए ये जल्दी ऊपर नहीं आया है, थोड़े थोड़े बबल्स इसमें आ रहे हैं, तो ये तेल हमारा बिल्कुल परफेक्ट गर्म हुआ है। अब इसमें जो शक्कर पारे हमने बनाए थे उसे एक एक करके डाल देंगे। आप चाहें तो एक साथ भी ऐसे जाली में लेकर डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर एक एक करके डाल रही हूँ। अब धीरे धीरे इन्हें पलट देंगे। हमें इन्हें मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है, फ्लेम हमें हाई नहीं रखनी है। तो देखिए गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इन्हें निकाल लेती हूँ। तो कितने अच्छे से फ्राई हुए हैं हमारे ये शक्कर पारे। मैं आपको दूसरा बैच भी फ्राई करके दिखाती हूँ।
इसे भी इसी तरीके से फ्राई करेंगे और निकाल लेंगे। ये बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हुए, ना ही इनमें हमें चाशनी की ज़रूरत लगी है। देख कितने परफेक्ट बने हैं, बहुत ही क्रिस्पी हैं, आप देख सकते हैं इनमें जो क्रैक आ रहे हैं वो उनसे लगता है हमें कि ये बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और इनकी आवाज़ भी आप सुन सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता बनकर तैयार होंगे ये शक्कर पारे। गेहूं के आटे से बनाए ऐसा तो ये लग ही नहीं रहे। तो देखिए कितने क्रिस्पी हैं, इनकी आवाज़ सुनकर ही आप बता सकते हैं। बहुत ही अच्छे से फ्राई हुए हमारे शक्कर पारे। एक बार शक्कर पारे इस तरीके से ज़रूर बनाएं और अगर video अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें, शेयर करें। तो देखिए कितने क्रिस्पी और खस्ता है, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये इनमें ये क्रैक आ रहे हैं, इनसे ही ये लग रहे हैं कि बहुत ही खस्ता बन के तैयार हुए हैं। ये शक्कर पारे मिनटों में तैयार हो जाते हैं क्योंकि हमने इन्हें बिना चाशनी के बनाया है। चाशनी बनाने की तो हमें यहाँ कोई झंझट ही नहीं है।